अलिगर के सिविल लाइन इलाके की मिनाक्षी पुल पर पाइक पर अपनी मा के साथ जा रहे 22 वरशी युवक का पतंग के माज़ी से गला कट गया जिससे वो गंभी रूप से खायल हो गया इस थाई लोगों ने आनन फानन में खायल को दीन दाल अस्पताल पहुंचाया जहां से डॉक्टरों ने उसे रेफर कर दिया सुचना पर पहुंचे परेजरों ने खायल को वर्र ट्रॉमा में भड़ती कराया जहां डॉक्टरों ने बड़ी मशक्कत के बाद सफल ओपरेशन कर युवक की जान बचाय जानकाय देते हुए हरिंदर के भाई मनुच ने बताया कि 22 वर्षी हरिंदर अपनी मा के साथ बाइक पर अपनी दीदी की हां से वापस लोड़ राता जैसी हरिंदर मिनाक्षी पुल पहुंचा तभी रास्ते में उरती एक पतंग की माची से हरिंदर का गला कट गया जिससे हरिंदर लहू लुहान हो गया यह दिक हरिंदर की मा की होश उड़ गये इस्थानी लोगों की मदद से आनन फानन में हरिंदर को दीन दयर अस्पताल पहुंचाया गया जहां डॉक्टर ने प्रात्मी उपचार देते ह गंबी हालत के चलते उसी रैफर कर दिया सूचना पाका हरिंदर के परेजन मौकी पर पहुंचे और उसे नजदी की वरन ट्रॉमा में भरती करा दिया जहां डॉक्टर ने हरिंदर की गर्दिं का सफल ऑपरेशन करते हुए हरिंदर के जान को बचाया च्या नाम आपका? मनोज जी च्या गटना हुई है? मेरा चोटा भाई हरिंदर दीदी के हां से आ रहा था तो उसको मीना च्यपल पे एक पतंग उड़ती जा रही थी तो उससे माजा गले से होके निकल गया तो गले से गला कट गया उसे माजे से पतंग की दागे से मतला अधिंद्र आपके सब्सक्राइब करें गनिश्पूर गोविंदपूर अत्रोली छेत्रों तो भाई आप अधा हां से आधा अधा फ्याइबा अधा धीदिय थो फोट सब्सक्राइब यह ऐसे है शाड़े पांच बज़ेगी समस्ते है फिर आपको कैसे बतार चला है घर पर फोन पहुंचा है कैसे हम तो तब आये उसी की नंबर से उसी की नंबर से यह जान करें नहीं है उसे कौन लेकर आया तो अब उसके टांके मां के लगा रहा है यह हाला और कुछ नहीं है अभी तो मैंने देखा भी नहीं है उसको डॉक्ट साब ने मना कर दिया थोड़े बाद देखने के लिए वदू वैडिंग प्लाजा जो आपके लिए लाया है वेधरीं डिजाइन्स के कलेक्शन जहां आपको मिलेंगे डिजाइनर लेंगे साधियां आपके लिए मठरा में ही उबलक्त है बस आपको बढ़ाना है एक कदम जो जाता है वदू वैडिंग प्लाजा की तरफ तो आज याए वदू बैडिंग प्लाजा अपने तोहार को बनाए और भी खास वदू वैडिंग प्लाजा कृ выпуск झिजान नगर मतरा